खिल्वार करने से भी नहीं चूपते आपको बताते हैं ये मिलावट खोर कैसे बनाते हैं दूद्ध ये है शैंपू जो नहाते वक्त काम आता है लेकिन इससे दूद्ध भी बनता है कैसे बस देखते जाईए ये तीनों शक्स दूद्ध बना रहे हैं इसके लिए पहले एक बड़े से बरतन में थोड़ा सा शैंपू डाला और फिर रिफाइन डॉयल देखते ही देखते ही ये मिक्स्चर सफेद पेस्ट में बदल गया फिर इसमें मिलाया गया आधा किलो दूद्ध इसे गाढ़ा करने के लिए चीनी का बुरादा मिलाया गया और फिर एक बाल्टी पानी लो बन गया दूद्ध आधा किलो दूद्ध दस किलो में बदल गया ऐसी ही जगहों से हजारों किलो नकली दूद हलवाईयों के यहां पहुँचता है और फिर इससे बनती है मिठाईया अब सुनिए ये लोग ये काम क्यूं करते हैं साहुद देखो अब एक तो नौकरी तओ है इना जी और दूसरी एक ऑर बात आप दूद के रेट कम मिल ले हैं और कैसे भी दूद हमने के बनानों सुरू करते हैं साहुद यहम은 कम पीसा में ज़्यादा दूद बन जाऊए और वाते अपना याय भी मिला दें, दोन ने मिला कर बेख दें, ग्रावटी सही आ जाया है और कोई पैंचानी ना सकै, अथनों ही मावण निकले हैं, अथनों ही घी बना मैं हम आपके हैं हमाही पूर्थी करनी पर आप बच्चेा को ना हमांको फैलाँ सब्सक्रास प्रणी। वटरणी प्लदुद दूदिखय़ मेरे हो आप अफ़द दूद बनाने का एक और फार्मूला है इन विलावट खोनों के पास और इन है इसके लिए आधा किलो दूद की भी ज़रूरत नहीं इजी है न जो हम आप कपड़े धूने के लिए इस्तेमाल करते हैं यहाँ इसका इस्तेमाल दूद बनाने के लिए हो रहा है साथ में है सिंघारे का आटा, रिफाइन डॉयल, खाने का सोडा, मिल्क पौडर, ग्लुकोज और थोड़ी सी इलाइची कपड़े धूने की बालती में बारी-बारी से यह सब मिलाया गया यहाँ इस सारे सामान को फेटने के लिए एक मशीन भी है ताकि नकली दूद को देख कर पहचाना न जा सके ऐसे एक एक घर में हर रोज 100 किलो तक नकली और जानलेवा दूद बन कर बाजार में पहुँचता है यह सारा दूद हलवाई के हां मिठाई बनने के लिए ही नहीं जाता हमारे और आपके घरों में भी पहुँचता है चाहे बनाने से लेकर बच्चों को पिलाने तक के काम आता है लेकिन इन्हें इस सबसे क्या मतलब अपनी जेब गर्म होनी चाहिए चाहे कोई मरे या जीए आईशा मुझे बनबाते बनबाते करीब करीब 15-20 साल हो गए और ये फॉर्मूला मैंने उस वक्त सीका था जब ये डेरी वालों ने इसको बनाना प्सुरू किया था और दूद की कमी होती चलीगे दूद की कमी को देखने के बाद में इसकी और ज्यादे प्रोग्रेस होई और प्रोग्रिय होने के बाद में इसकी इतनी डिमांड बढ़ दू हिए, प्रजां का सुझार बालस अिसने दिमांड में धचान करके यह दूध असली है के नकली है. वैसे तो ये काला धंदा साल भर चलता है लेकिन दिवाली के वक्त जब दूद की मांग आसमान चूरे ही होती है तब इस गोरक धंदे में और तेजी आजाती है कमाल ये है कि दूद की गुनवत्ता मापने वाली ये मशीन भी कई बार इनके आगे नाकाम हो जाती है बिना मिलावट के दूद की ग्रेविटी 26 आनी चाहिए लेकिन मिलावट इस तरह से होती है कि नकली दूद की ग्रेविटी भी 26 के आसपास होती है कभी कभी तो 28 भी हो जाती है और अफसोस जनता समझती है कि ये तो प्योर दूद से भी प्योर है सफेद दूद का काला कारूबार ये सिलसिला चला तो सालों से आ रहा है लेकिन खास करके दिवाली के वक्त में इनकी मांग काफी बढ़ जाती है और इससे बने मेवे और मिठाईयां हमारे और आपके घर में पहुंचती है इसका कारूबार करने वाले लाखों का मुनाफ़ा कमाते हैं बिना इस बात के फिक्र किये कि हमारे और आपके सिहत पे इसका कितना बुरा असल हो रहा है बुलन शहर से मनीश और मदलाल के साथ शारिख खान इंडिटीवी इंडिया बुलन शहर से मनीश से हैं